हेलो स्टूडेंट्स, आज हम क्लास ट्वेल्व physics NCERT के करंट इलेक्ट्रिसिटी का एग्जांपल सॉल्व करेंगे। Here the four arms of a Wheatstone bridge have the following resistances. तो यहाँ व्हीटस्टोन ब्रिज आपको दिख रहा है इस फिगर में, ये फिगर गिवन है इस क्वेश्चन में। Here A B is hundred ohm, तो ए बी ब्रांच में ये हंड्रेड ओम का रजिस्टर कनेक्ट है। ओके, बी सी ब्रांच में ये टेन ओम का कनेक्ट है, सी डी ब्रांच में फाइव ओम का एंड डी ए ब्रांच में सिक्सटी ओम का यहाँ रजिस्टर कनेक्ट है, जो कि गिवन है क्वेश्चन में। A galvanometer of fifteen ohm resistance is connected across B D. Okay, और एक गैल्वेनोमीटर है जो कि डिफ्लेक्शन शो करता है, इसका रेजिस्टेंस है फिफ्टीन ओम जिसे कनेक्ट किया गया है across B D. Okay, calculate the current through the galvanometer. अब हमको इस गैल्वेनोमीटर से होके जाने वाला करंट जो कि आई जी से शो कर रहा है, ये हमको यहाँ कैलकुलेट करना है कितना होगा। When a potential difference of ten volt is maintained across AC, जबकि एसी के अक्रॉस टेन वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस मेंटेन्ड है, या फिर कहें एक बैटरी कनेक्टेड है यहाँ टेन वोल्ट की। ओके, तो हमको यहाँ करंट पता करना है आईजी से कितना करंट यहाँ से पास करेगा। ठीक है, देखिए ये जो व्हीटस्टोन ब्रिज है, व्हीटस्टोन ब्रिज में आपने पढ़ा है कि जो गैल्वेनोमीटर यहाँ हम कनेक्ट करते हैं अक्रॉस बी और डी पॉइंट, इन दोनों पॉइंट्स का जो पोटेंशियल होता है वो सेम होता है, और सेम होने पर क्या होता है कि इस ब्रांच में कोई भी करंट फ्लो ही नहीं हो सकता। जब बी और डी सेम पोटेंशियल पर होंगे तो बी से डी की तरफ कोई भी करंट फ्लो नहीं होगा। बट यहाँ आप देख रहे हो इस चीज़ को, बी एंड डी के पोटेंशियल सेम नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि ये बैलेंस नहीं है व्हीटस्टोन ब्रिज। कैसे बैलेंस नहीं है? देखिए ये और ये, इन दोनों का रेशियो देखा आप, हंड्रेड अपॉन टेन कीजिए कितना आएगा टेन, और सिक्सटी अपॉन फाइव करेंगे तो कितना आएगा ट्वेल्व। तो ten is not equals to twelve, जो होता है P upon Q equals to R upon S. ठीक है, इसकी बैलेंस कंडीशन में यही होता है, और उस कंडीशन में क्या होता है, इसमें कोई भी डिफ्लेक्शन नहीं आता है। बट यहाँ तो डिफ्लेक्शन आएगा तभी तो ये करंट मांग रहे हैं यहाँ पर। ओके, तो ये करंट मांग रहे हैं, it means B और डी सेम पोटेंशियल पर नहीं है। तो ये आपको थोड़ा सा नॉलेज में होना चाहिए कि ये अनबैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज यहाँ पर है। ओके, ये बैलेंस नहीं है तो P upon Q R upon S वाला यहाँ काम नहीं करेगा। ठीक है, वो तब काम करता है जब आई जी जीरो होता है, लेकिन यहाँ तो आई जी है। ओके, तो हम यहाँ किसका यूज करेंगे, सिंपल किरचॉफ लूप रूल जो है उसका यूज करेंगे, किरचॉफ सेकंड लॉ जिसे हम लूप रूल कहते हैं, उसका यूज करके हम यहाँ निकाल लेंगे। Because यहाँ वोल्टेज गिवन है, रेजिस्टेंसेस गिवन है और करंट की बात कर रहे हैं, तो सिंपल किरचॉफ लूप रूल जो कि किसी भी लूप में हम लगाते हैं, फिर किसी क्लोज्ड पाथ में लगाते हैं, और सिंपल हमको दिख भी रहे हैं यहाँ पर पाथ। देखिए किरचॉफ लॉ को लगाने से पहले एक बात ध्यान रख लेते हैं, ठीक है, जिससे कि हमको इजी रहेगा कि किस तरह से हम डायरेक्शंस लेंगे। देखिए सपोज अगर कोई ये रजिस्टर है और इसमें ये करंट इस डायरेक्शन में फ्लो हो रहा है, ओके, और हमारा पाथ भी यही है, हम जो हमारा जो पाथ है वो भी along the direction of current है, या फिर हमारा पाथ ऐसे हो सकता है। ओके, this is resistor ये करंट की डायरेक्शन है और जो हमारा पाथ है वो इसके अपोजिट हो सकता है। किसके? जो करंट फ्लो हो रहा है उसके जस्ट अपोजिट। हमारा पाथ मीन्स जो हम क्लोज्ड पाथ लेंगे, ठीक है। अब देखिए जो करंट फ्लो होता है वो होता है high potential to low potential, ठीक है। तो इस पॉइंट का पोटेंशियल हाई होगा और इस पॉइंट का पोटेंशियल लो होगा, तभी इस रेजिस्टर से करंट फ्लो हो पाएगा इस डायरेक्शन में, ठीक है। वैसे ही यहाँ भी हाई होगा और यहाँ लो होगा, ओके। अब देखिए हमारा पाथ इस तरीके से, तो हम ऐसे जाएंगे तो यहाँ फाइनल होगा हमारा और यहाँ इनिशियल होगा, ठीक है। तो हम फाइनल माइनस इनिशियल करेंगे चेंज पता करने के लिए, क्योंकि हमको पोटेंशियल डिफरेंस पता करने होते हैं। इसमें होता क्या है, Kirchhoff loop rule, algebraic sum of all potential differences including EMF भी उसमें आ जाता है, in a closed loop, in a closed path is zero, ठीक है। Algebraic sum of all potential differences is zero in a closed path, ये होता है, ओके। तो हमको यहाँ पोटेंशियल डिफरेंस पता करने होते हैं, तो यहाँ हम पोटेंशियल डिफरेंस पता करेंगे इन दो पॉइंट के बीच का। तो कैसे पता करेंगे, फाइनल माइनस इनिशियल करेंगे हम। अब फाइनल पोटेंशियल लो है, इनिशियल हाई है, तो फाइनल माइनस इनिशियल करेंगे आप, तो low potential minus high potential करेंगे तो वैल्यू किस में आएगी, नेगेटिव में आएगी। कौन सी वैल्यू, आई और आर का जो मल्टीप्लिकेशन होगा, किस किस का, I multiply R means resistance और करंट का जो मल्टीप्लिकेशन होगा वो क्या आएगा, नेगेटिव आएगा इस केस में। और इस केस में आई और आर का जो मल्टीप्लिकेशन होगा, करंट और रेजिस्टेंस का जो मल्टीप्लिकेशन होगा वो पॉजिटिव आएगा। कैसे पॉजिटिव आएगा कि हम जाएंगे इस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में हाई की तरफ जाएंगे, तो फाइनल माइनस इनिशियल करेंगे तो हाई माइनस लो पोटेंशियल करेंगे तो वैल्यू सिंपल पॉजिटिव में ही आएगी। तो आई इंटू are किस में आएगा, पॉजिटिव में। तो एक बात ध्यान रखेंगे, अगर हम करंट के अलोंग जाएंगे तो नेगेटिव में आएगा आई इंटू are का जो प्रोडक्ट है, अगर करंट के अपोजिट जाएंगे तो आई इंटू are का प्रोडक्ट पॉजिटिव आएगा। I into R means current into resistance, ये ध्यान रखेंगे, बार बार यहाँ बताने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। अप्लाई कर लेते हैं और कुछ यहाँ क्लोज्ड पाथ एज्यूम कर लेते हैं। देखिए कोशिश ये रहेगी कि हम करंट के अपोजिट जाएं, जिससे कि पॉजिटिव ये हमको मिले चीज़ें, नहीं तो फिर वहाँ से नेगेटिव को इधर उधर करना पड़ता है, थोड़ा सा ऑड लगता है, तो पॉजिटिव में ही कर लेते हैं। और उसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा चाहेंगे हम कि हम करंट के अलोंग ही रहें, कुछ ऐसा पाथ सेलेक्ट करें। सबसे पहली बात तो यहाँ हमको देखिए I one और आई टू और आई जी कितनी वैल्यू हो गई करंट की, तीन वैल्यू हो गई, तो हमको कम से कम तीन इक्वेशन की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। तो तीन इक्वेशन की ज़रूरत पड़ने के लिए हमारे पास तीन पाथ तो होने चाहिए। एक पाथ तो हमको ये वाला दिख रहा है, ठीक है, ये वाला क्लोज्ड पाथ मिल जाएगा, या ऐसे ले लीजिए या ऐसे ले लीजिए। एक ये वाला पाथ हो जाएगा बी सी डी बी वाला, ठीक है, या फिर ऐसे ले लीजिए। तो एक पाथ यहाँ ले लेंगे, एक पाथ इसमें ले लेंगे सेकंड, और एक पाथ या तो आप ऐसे ले लेंगे ए बी सी और ई ए, या फिर ए डी सी ई ऐसे ले लेंगे। इसमें भी क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज जैसे आप चाहें वैसे ले लेंगे, जिसमें हम देखेंगे कि करंट के अपोजिट ही चलें, कुछ ऐसा लेंगे, ठीक है। या तो ऊपर वाला ले लेंगे या नीचे वाला ले लेंगे। एक पाथ हमको यहाँ मिल जाएगा थर्ड, ठीक है। तो ये पाथ हम यहाँ ले लेते हैं, एज्यूम कर लेते हैं, ओके। तो देखते हैं किस तरह से रहेगा इसका सॉल्यूशन। सबसे पहले हम ले लेते हैं पाथ कौन सा, यही फर्स्ट। फर्स्ट में देखते हैं तो यहाँ से हम ये ले लेते हैं बी ए डी बी, ठीक है। कौन सा पाथ ले लेते हैं, path B A D B, okay. तो सबसे पहले बी से ए की तरफ आएंगे तो ये हो गया आई इंटू are का मल्टीप्लिकेशन, तो I one multiply hundred, ठीक है। इस ब्रांच में करंट कितना है I one और इसका रेजिस्टेंस है हंड्रेड ओम, और हम करंट के अपोजिट डायरेक्शन में है, करंट के अपोजिट होते हैं तो प्रोडक्ट आता है पॉजिटिव, जो कि हमने ले लिया ये पॉजिटिव, ओके। अब हम आगे आएंगे तो आई टू मल्टीप्लाई सिक्सटी, अब हम आगे करंट के अलोंग, करंट के अलोंग आएंगे तो नेगेटिव आएगा, तो minus I two multiply sixty, तो ये माइनस साइन आ गया, ठीक है। अब आगे जाएंगे तो फिर करंट के अपोजिट आ गए हम, ठीक है। तो आई जी करंट है और अपोजिट है तो पॉजिटिव आएगा प्रोडक्ट, आई जी करंट हो गया, और इस गैल्वेनोमीटर का जो रेजिस्टेंस है वो कितना है fifteen ohm, okay. Equals to क्या होना है, ऑल पोटेंशियल डिफरेंसेस हो गए, अब तो कोई बचा नहीं, हम बी पर ही पहुंच गए, बी से स्टार्ट किया था, इक्वल्स टू जीरो हो जाएगा, क्लियर है, जीरो हो गया। इसे सॉल्व कर लो, थोड़ा सा कर लीजिए, hundred I one minus sixty I two plus fifteen I G equals to zero, ठीक है। यहाँ से कुछ कॉमन ले लेते हैं, फाइव ले लेते हैं कॉमन, तो फाइव कॉमन लेंगे तो ये ट्वेंटी बचेगा यहाँ, ट्वेंटी I one minus यहाँ बचेगा ट्वेल्व आई टू और यहाँ बचेगा थ्री आई जी, और जो फाइव होगा इसके नीचे पहुंच जाएगा जीरो के, तो फिर भी जीरो ही रहेगा। तो एक इक्वेशन मिल गई हमको फर्स्ट, ठीक है। अब पाथ ले लेते हैं सेकंड, इसमें कोशिश ये रखते हैं, जैसे देखिए यहाँ हमने ये पाथ इसीलिए लिया था, एक तो अपोजिट ये मिल गया और एक यहाँ आई जी वाला अपोजिट मिल गया था, ये अकेला मिल रहा था। कोशिश यही रहती है, कैसे भी ले लीजिए, भले ही आप पाथ को ऐसे ले लीजिए तो भी वही आएगा, फिर यहाँ माइनस साइन लग जाता बस, और कुछ नहीं होता, ठीक है। जहाँ मा-, ये प्लस है यहाँ माइनस हो जाता, यहाँ प्लस हो जाता और यहाँ माइनस हो जाता, फिर वही बात होती, कोई ब-, बड़ी चीज़ नहीं है, ठीक है। अब ये सेकंड वाला पाथ ले लेते हैं, ठीक है, ये वाला देख लेते हैं बी सी और ये, क्योंकि यहाँ से भी फिर से दो अपोजिट मिल जाएंगे हमको। तो देखते हैं पाथ कौन सा है, B C D B, okay. तो बी सी डी बी में देखते हैं, सबसे पहले ये करंट हो गया I one I one minus I G, okay, ये current multiply by ten ohm, okay. तो करंट और रेजिस्टेंस का प्रोडक्ट हो गया और करंट के अलोंग जा रहे हैं। हमारा पाथ क्या है, अभी देखिए पाथ कौन सा था, अभी था पाथ ये वाला, अब कैसा है पाथ, ये लाइक this ऐसे चल रहे हैं, ओके। तो हम करंट के अलोंग जा रहे हैं यहाँ तो, और करंट के अलोंग जा रहे हैं तो प्रोडक्ट कैसा रहेगा, करंट के अलोंग नेगेटिव रहेगा, ठीक है। तो यहाँ आ गया ये नेगेटिव, क्लियर। अब आगे आएंगे, यहाँ पे ये करंट के हम अपोजिट आ गए, इधर आएंगे हम इस डायरेक्शन में करंट के अपोजिट, तो प्रोडक्ट हो गया पॉजिटिव। फिर प्लस फाइव के साथ आई टू प्लस आई जी कर देंगे, ठीक है बात। अब आगे जाएंगे तो फिफ्टीन के साथ आई जी को कर देंगे, ये भी पॉजिटिव रहेगा क्योंकि हम करंट के अपोजिट हैं, ठीक है। तो करंट इनटू रेजिस्टेंस ये रेशियो करने थे, इक्वल्स टू जीरो कर देंगे। ऑल पोटेंशियल डिफरेंसेस हो गए इस पाथ के। अब यहाँ से इसे सॉल्व कर लेते हैं। Minus ten I one, ten को अंदर मल्टीप्लाई कर दिया और ये माइनस माइनस प्लस हो गए तो टेन आई जी हो गया, ओके। यहाँ पर ये प्लस फाइव का मल्टीप्लाई कर अंदर कर लेते हैं तो five I two plus five I G, okay, five I G plus fifteen I G equals to zero, ठीक है। आई जी एक ये रहा, एक ये है और एक ये है, ten plus five fifteen plus fifteen thirty I G, तो ये हो जाएंगे। और I one अकेला ही है और आई टू भी अकेला ही है, माइनस टेन I one और ये हो गया plus five I two plus thirty I G equals to zero, okay. अब यहाँ से देखिए कुछ कॉमन है, फाइव कॉमन है और माइनस फाइव ले लेते हैं कॉमन में, माइनस फाइव तो यहाँ बचेगा two I one plus, sorry minus बचेगा, यहाँ माइनस बचेगा तो minus I two minus five six या थर्टी इक्वल्स टू जीरो। माइनस इसीलिए लिया क्योंकि हमने I one को पॉजिटिव कर लिया, थोड़ा सा और नहीं दिखेगा, I one यहाँ भी पॉजिटिव यहाँ भी पॉजिटिव, तो उसे देख लेंगे। अब ये माइनस फाइव इसके नीचे पहुंच जाएगा तो इसे हटा लेते हैं यहाँ से, कोई ज़रूरत नहीं है इसकी। अब ये ब्रैकेट भी ओपन हो जाएगा, ये हो गई सेकेंड इक्वेशन, ठीक है। अब इक्वेशन वन है हमारे पास, इक्वेशन टू है, तो आई जी तो हमको निकालना ही है, तो आई जी को तो हम कैंसिल करेंगे नहीं। अब देखिए I one I to में से कोई एक कैंसिल कर लेंगे इन दोनों इक्वेशंस का यूज करके, ठीक है। अब इजी क्या पड़ेगा कि हम इस इक्वेशन में टेन से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो यहाँ ट्वेंटी आ जाए, यहाँ ट्वेंटी है तो माइनस कर लेंगे इक्वेशंस को, ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो हमको आई टू और आई जी की इक्वेशन मिल जाएगी एक इन दोनों से। आई टू और आई जी की इक्वेशन मिल जाएगी हमको, तो हम एक ऐसी इक्वेशन देखते हैं जिसमें कि हमको आई टू और आई जी ही मिले। तो तीसरा पाथ जो बताया था, एक तो ये, ये वाला अपर आर्म वाला ले सकते हैं या फिर ये लोअर वाला ले सकते हैं।
अपर आर्म वाला लेंगे तो अपर वाले में I one और आई जी आ रहे हैं, लेकिन हमको आई टू और आई जी के चाहिए क्योंकि हम इन दोनों को कैंसिल करके आई टू आई जी की इक्वेशन यहाँ से निकाल लेंगे, तो आई टू आई जी की एक और इक्वेशन हो जाएगी, तो वो दोनों सॉल्व होकर वहाँ से आई जी मिल जाएगा हमको। तो हम नीचे वाला ले लेते हैं तो ये बेटर रहेगा, ठीक है। तो ए डी सी और ये ई ए, ये वाला पाथ, तो हम अपोजिट वाला ले लेंगे, सी डी ए ई सी, ये पाथ ले लेंगे क्योंकि हमको ज़्यादा से ज़्यादा पॉजिटिव में मिल जाएंगी वैल्यूज़, ठीक है। तो दो इक्वेशन है हमारे पास, तो इन दोनों इक्वेशंस को हम यहाँ नोट कर लेते हैं पहले, क्या क्या है इक्वेशन, बाकी का यहाँ से रिमूव कर लेंगे। एक इक्वेशन है हमारे पास twenty I one minus twelve I two plus three I G equals to zero, और सेकंड इक्वेशन है हमारे पास two I one minus I two minus six I G equals to zero. Okay, ये है इक्वेशन वन और ये है इक्वेशन टू। ओके, अब कर लेते हैं यहाँ से इसे रिमूव, और रिमूव करके बस एक चीज़ और बचेगी हमारे पास, बस क्या एक इक्वेशन और चाहिए आई टू और आई जी में। क्यों चाहिए? क्योंकि यहाँ से हम I one को रिमूव कर लेंगे इक्वेशन वन टू से, और आई टू आई जी की दो इक्वेशन मिल जाएंगी, तो वहाँ से हम ईजिली आई जी निकाल पाएंगे, ठीक है। आई टू की वैल्यू पुट कर देंगे एक इक्वेशन में, तो जिससे कि आई जी निकल जाएगा हमको, ठीक है। तो ये इक्वेशन हमको मिल गई हैं दोनों। अब हम थर्ड पाथ ले लेते हैं, कौन सा पाथ हो जाएगा सी डी ए ई सी, ठीक है, ये वाला पाथ जिसमें हम दोनों ही करंट जो है हमें अपोजिट डायरेक्शन में मिल रहे हैं। फाइन, चलिए सी डी सी की तरफ आते हैं, तो करंट के अपोजिट आ गए हम, तो ये दोनों का जो प्रोडक्ट होगा five into I two plus G का जो प्रोडक्ट होगा क्या है, five multiply I two plus I G, ये वाला प्रोडक्ट पॉजिटिव ही होगा, ठीक है, क्योंकि हम करंट के अपोजिट हैं, तो करंट के जब अपोजिट होंगे तो प्रोडक्ट पॉजिटिव, फिर से यहाँ पॉजिटिव सिक्सटी और आई टू, ये वाला प्रोडक्ट जो है ये भी पॉजिटिव हो गया। अब यहाँ आएंगे तो यहाँ तो कोई रेजिस्टेंस तो है नहीं इस ब्रांच में, आई है ओनली करंट। यहाँ आ गए फिर हम, ये पॉजिटिव एंड है, ये नेगेटिव एंड है, ठीक है, तो हम इस डायरेक्शन में जाएंगे, ये है हमारी डायरेक्शन जाने की पाथ की जो जो है, ठीक है। इस डायरेक्शन में जाएंगे तो हम फाइनल माइनस इनिशियल करेंगे, जब पोटेंशियल डिफरेंस पता करेंगे तो फाइनल लो है यहाँ क्योंकि नेगेटिव लो होता है और ये इनिशियल हाई है, तो फाइनल माइनस इनिशियल करेंगे तो low potential minus high potential करेंगे तो जो वैल्यू आएगी किस में आएगी, नेगेटिव में आएगी, ठीक है। तो ये माइनस टेन वोल्ट हो जाएगा, minus ten equals to zero, equals to zero. तो ऑल पोटेंशियल डिफरेंस हो गया इंक्लूडिंग ईएमएफ जो बात कर रहे थे वो यही है ईएमएफ। ओके, अब इसे सॉल्व कर लेते हैं यहाँ से इक्वेशन को, क्या आता है निकल के देखते हैं। Five I two plus five I G plus sixty I two minus ten equals to zero.
ओके, ये दोनों मिलके हो गए sixty five I two plus five I G equals to ten. Okay, अब यहाँ से फाइव कॉमन ले लेते हैं, फालतू में ज़्यादा जाएगा, थर्टीन होगा, थर्टीन फाइव या सिक्सटी फाइव प्लस आई जी, इधर फाइव से डिवाइड कर देंगे उसको तो ten upon five means two हो जाएगा। ठीक है, टेन के नीचे पहुंच जाएगा, यहाँ से फाइव कॉमन लेके तो वो टू कर देगा इसको। एक इक्वेशन मिल गई हमको ये थर्ड। ठीक है, अब यहाँ आई टू आई जी की इक्वेशन मिल गई, इन दोनों को सॉल्व कर लीजिए, एक बार सॉल्व कर लेते हैं। चलिए इनको कौन कौन सी इक्वेशन है इन दोनों को सॉल्व कर लेते हैं। और सॉल्व करने के लिए देखिए I one को हमें यहाँ से रिमूव करना है, क्योंकि आई टू आई जी की इक्वेशन चाहिए, एक आई टू आई जी की इक्वेशन ये है हमारे पास, तो दोनों आई टू आई जी की इक्वेशन से हम आई जी निकाल लेंगे, हम्म, आई टू को कैंसिल आउट करके जो भी है। तो इन दोनों को सॉल्व कर लीजिए। इसको सॉल्व करने के लिए यहाँ टेन से मल्टीप्लाई कर लेते हैं इस इक्वेशन में, क्योंकि टेन टू या ट्वेंटी हो जाएगा, और दोनों ही साइड में करेंगे तो इधर तो जीरो ही है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो फर्स्ट इक्वेशन क्या थी, twenty I one minus twelve I two plus three I G equals to zero, ये थी इक्वेशन वन। सेकंड वाली में मल्टीप्लाई हो गया टेन से, तो वो भी हो गया twenty I one minus ten I two, okay, minus sixty I G, okay, equals to zero. इसको कह दीजिए फाइव इक्वेशन नंबर फाइव, क्योंकि इसमें टेन से मल्टीप्लाई हो गया, लेकिन है वही फाइव कह लीजिए, कुछ भी कह लीजिए, कोई ज़रूरत है नहीं, बस बात कर लेंगे बता बता के कि ये इक्वेशन है। अब इनको माइनस कर लेते हैं। ठीक है, ये ये प्लस है तो ये माइनस हो गया, ये माइनस ये प्लस हो गया, ये माइनस ये प्लस हो गया, और यहाँ तो कोई मतलब है ही नहीं, वो ज़ीरो ही आ रहा है। ओके, ये कैंसिल आउट हो जाएंगे। यहाँ क्या होगा, माइनस प्लस माइनस, तो माइनस टू आई टू, ओके, और यहाँ क्या होगा, ये जुड़ जाएंगे sixty three plus sixty three I G equals to zero. Okay, अब थोड़ा सा ऊपर का रिमूव कर लेते हैं पार्ट, इसकी तो ज़रूरत है नहीं, इक्वेशन को छोड़ देते हैं बस, इक्वेशन नंबर थ्री को। ओके, चलिए ये इक्वेशन मिलती है हमको, क्या मिलती है, minus two I two plus sixty three I G equals to zero. इसे सॉल्व कर लेते हैं थोड़ा सा। यहाँ से देखिए अब हमको, हमारे पास एक इक्वेशन ये है, एक इक्वेशन ये है। हम्म, अब देखिए यहाँ हमको चाहिए क्या, आई जी चाहिए, तो यहाँ से थोड़ा सा आई जी हम यहाँ से आई टू निकाल लेते हैं और इसमें पुट कर देते हैं। यहाँ से आई टू निकाल के इसमें पुट कर देते हैं तो कंप्लीट इक्वेशन आई जी की हो जाएगी, तो इजीली सॉल्व कर पाएंगे उसको, है ना, कोई बड़ी चीज़ है नहीं। तो यहाँ से निकाल लीजिए आप आई, आई टू निकाल लेते हैं यहाँ से, तो आई टू क्या होगा, minus two I two equals to minus sixty three I G हो जाएगा, तो माइनस से माइनस कैंसिल, तो आई टू इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, it implies I two equals to sixty three upon two, sixty three के नीचे टू आ जाएगा और आई जी, तो इसको टू से डिवाइड करेंगे तो टू थ्री या सिक्स और टू वन या टू, फिर पॉइंट लगा के जीरो टू फाइव या टेन आई जी, ओके, तो आई टू की वैल्यू आ गई ये। अब इस वैल्यू को हम रख देते हैं इस इक्वेशन में। So put I two equals to thirty one point five I G in equation three, ठीक है, इस इक्वेशन में, थर्ड इक्वेशन नंबर थ्री में रख लीजिए, इसे यहाँ से रिमूव कर लीजिए, इसका कोई यूज है नहीं। ओके, इस इक्वेशन में हम रख लेते हैं, तो थर्टी थर्टीन मल्टीप्लाई ये थर्टी वन पॉइंट फाइव आई जी हो गया। अब ये आई जी की फॉर्म में इक्वेशन बन गई, तो यहाँ से आई जी इजीली निकल जाएगा। इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं थर्टी वन पॉइंट फाइव को थर्टीन से। ओके, थर्टी वन पॉइंट फाइव को थर्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो थर्टीन फाइव जा सिक्सटी फाइव, फाइव सिक्स, थर्टीन वन जा थर्टीन, तो six nineteen, nine one, thirteen three जा thirty nine and one forty. Okay, तो one four zero nine point five, four zero nine point five I G plus I G equals to two. Okay, तो एक और जो ऐड हो जाएगा इसमें, तो ये हो गया four hundred ten point five I G equals to two. तो आई जी कितना हो जाएगा, I G equals to two upon four hundred ten point five. अब देखिए इससे डिवाइड कर लेते हैं, ये पॉइंट हटा के यहाँ एक जीरो बढ़ा लेते हैं और इसको डिवाइड कर लेते हैं, ट्वेंटी को फोर वन जीरो फाइव से डिवाइड कर लेते हैं। ठीक है, क्या करना है हमें डिवाइड में, twenty is divided by four one zero point five, sorry point तो हटा ही लिया था हमने, ओके पॉइंट तो निकल ही गया, तो फोर वन जीरो फाइव से डिवाइड कर लेते हैं ट्वेंटी को, जगह छोड़ लेते हैं क्योंकि ज़ीरो बढ़ानी पड़ेंगी। चलिए पॉइंट लगा के सबसे पहले एक ज़ीरो इंक्रीज कर लेंगे, नहीं होगा फिर ज़ीरो, फिर एक और ज़ीरो, अब भी नहीं होगा तो फिर ज़ीरो और एक और ज़ीरो। ठीक है, तो फोर ये फाइव जा करेंगे, फोर फाइव जा ट्वेंटी तो ज़्यादा हो जाएगा, तो फोर ज़्यादा टाइम कर लेते हैं, फोर टाइम्स, तो फोर फाइव जा, फोर फाइव जा ट्वेंटी, टू टू, फोर वन जा फोर एंड फोर फोर जा सिक्सटीन, ये होगा। माइनस कर लेंगे, ज़ीरो, टेन में से टू एट, और ये नाइन में से फोर फाइव, और ये नाइन में से सिक्स थ्री। ओके, अब वन में से वन ज़ीरो। अब फिर से क्या करते हैं, ये फिर से छोटा हो गया, फिर से एक ज़ीरो बढ़ा लेते हैं क्योंकि पॉइंट तो लगा हुआ है ऑलरेडी। अब देखिए यहाँ फोर एट जा थर्टी टू और फोर नाइन जा थर्टी सिक्स ज़्यादा हो जाएगा, तो एट जा टाइम्स, एट टाइम्स कर लेते हैं, एट फाइव जा फोर्टी, ज़ीरो फोर, तो फोर एट वन जा एट, एट फोर जा थर्टी टू। ओके, ज़ीरो टेन में से फोर जाएंगे सिक्स, और यहाँ सेवन, यहाँ सेवन रह जाएगा। ठीक है, सेवनटीन माइनस एट नाइन और फोर माइनस टू टू।
Okay, and finally three minus three zero. और अब देखते हैं फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, फोर एट जा थर्टी टू ज़्यादा हो जाएगा सेवन टाइम्स, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, फाइव थ्री थ्री, सेवन वन जा सेवन, सेवन फोर जा, सॉरी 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 क्या हो गया, दिस इज जीरो तो बढ़ा ही नहीं भाई, एक जीरो बढ़ा लेते हैं तभी तो जाएगा, है ना, पॉइंट तो लगा हुआ है ही ऑलरेडी, तो सेवन से फोर टाइम्स ही जाएगा, फोर फाइव जा twenty two and four seven one, sorry sorry seven times दे रहे हैं, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, फाइव और थ्री हो जाएगा, सेवन वन जा सेवन एंड सेवन फोर जा ट्वेंटी एट। ओके, माइनस करेंगे जो भी आए, अब बहुत हो गया, इतना काफ़ी है, तो यहाँ लिख लेते हैं, ये वैल्यू आ गई हमारी zero point zero zero four eight seven. Okay, this is, तो ये वैल्यू किस में आएगी, ये आएगी इन एम्पियर। ओके, अभी इसको और सॉल्व करना चाहें आप तो इसे लिख लीजिए स्टैंडर्ड फॉर्म में। तो स्टैंडर्ड फॉर्म में कैसे लिखेंगे, वन, सॉरी ये एक पॉइंट ज़्यादा लग गया यहाँ पे, ये है इतना four eight seven ampere. Okay, two zero है ओनली, तो टू ही जीरो है, तो इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लिख लीजिए, इस पॉइंट को यहाँ ले जाइए, four point eight seven multiply ten to power minus three ampere. ये इसकी स्टैंडर्ड फॉर्म होगी जो साइंटिफिक फॉर्म होती है। ये जो वैल्यू है वो वन और टेन के बीच में होना चाहिए, तो ये तो वन से काफ़ी छोटी है, तो हमने वन और टेन के बीच में करने के लिए पॉइंट को यहाँ फोर के बाद लगा दिया है, तो ये ten to power minus three ampere इतना, इसको मिली एम्पियर भी कह सकते हैं आप, four point eight seven milli ampere. तो जो आई जी है उसकी जो वैल्यू है ये है, मीन्स जिस ब्रांच में गैल्वेनोमीटर लगा है उससे इतना करंट फ्लो होगा, दिस इज आंसर। ठीक है, तो जो आई जी की वैल्यू है ये मिल गई हमको यहाँ, आप इसे यहाँ नोट कर सकते हैं, this is four point eight seven milli ampere, this is final answer. Okay, screenshot ले सकते हैं आप। अब क्या स्क्रीनशॉट लेंगे, काफ़ी कैलकुलेशंस तो हो ही गई हैं। Okay, so this is the solution, thank you.